Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। तो कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। आप लोग उम्मीद है पढ़ रहे होंगे, एग्जाम ऑलमोस्ट स्टार्ट होने जा रहे हैं, तो सब लोग बड़े बड़े पढ़ाई कर रहे होंगे, लिख लिख के प्रैक्टिस कर रहे होंगे और बार बार टॉपिक्स को रिवाइज कर रहे होंगे। अच्छे नंबर लेके आने हैं, है ना? पक्का रिवाइज कर रहे हो टॉपिक्स को? ओके, तो देखते हैं हम लोग lecture number third chapter number two का, जो कि हमारा चल रहा था वॉल्यूमेट्रिक और ग्रेविमेट्रिक एनालिसिस का, जिसमें हम लोग acid-base titration का acid-base titration जो हमारा चल रहा था उसमें पार्ट वन में हमने जो कुछ बातें की थी थ्योरीज के बारे में, अरेनियस और वो सब बातें की थी, अरेनियस, ब्रॉन्स्टेड लॉरी और लेविस कॉन्सेप्ट के बारे में बारे में। अब acid-base titration, titration चार टाइप के थे, याद है नहीं याद है? ठीक है, ये पहले टाइप का titration है acid-base titration, उसका पार्ट टू है ये, ठीक है ना, लेक्चर नंबर थर्ड है, क्लियर है। आज हम लोग पढ़ेंगे इसके अंदर इस्तेमाल होने वाले इंडिकेटर्स के बारे में, क्या कहानी है इनकी, क्या करते हैं इंडिकेटर, कैसे काम करते हैं, ठीक है। और दो बड़े ही फेमस इंडिकेटर फिनोफ्थलीन और मिथाइल ऑरेंज के वर्किंग के बारे में भी समझेंगे। तो ओवरऑल जो यहां पर इंडिकेटर्स की थ्योरी समझेंगे हम, थ्योरी में एक्चुअली इनकी मैकेनिज्म ही है कि ये काम कैसे करते हैं, किस तरीके से कलर दे देते हैं। बात समझ में आ रही है? तो आओ स्टार्ट करते हैं। तो theory of acid base indicator, तो थ्योरी में बता दूं, थ्योरी एक्चुअली कुछ और नहीं है। थ्योरी में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, थ्योरी में हम लोग मैकेनिज्म ही देखेंगे। क्या देखेंगे? मैकेनिज्म, ठीक है ना। मोटा है काफी, थोड़ा सा पतला कर देते हैं। थ्योरी में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, मैकेनिज्म ही पढ़ने वाले हैं और देखेंगे किस तरीके से एक titration के अंदर इंडिकेटर अपना रोल प्ले करता है। ओके, तो इंडिकेटर्स के रोल्स को समझाने के लिए दो साइंटिस्ट, ठीक है, और भी हैं लेकिन ये काफी फेमस हैं दोनों, ठीक है, ostwald theory और quinonoid theory. ostwald theory और quinonoid theory, क्या है ये थ्योरी, इनको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो पहले हम थोड़ा सा वापस से रिकैप करते हैं चीजों को कि आखिरकार हो क्या रहा था। थोड़ा सा रिकैप कर ले तो चीजें और अच्छी समझ में आएंगी, भूल गए होगे तो याद आएगा, और जिन लोगों को याद है वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा अपनी कहानी को समझने की कोशिश करते हैं कि चल क्या रहा था। तो याद होगा कि हमारे पास एक ब्यूरेट थी, ठीक है, और नीचे क्या होते थे, नीचे फ्लास्क लिख देता हूँ, राउंड बॉटम फ्लास्क भी हो सकता है, ठीक है, वही लेते हैं जनरली। जो ये फ्लास्क में बार बार बना देता हूँ एक्चुअली, ठीक है ना, ये राउंड बॉटम फ्लास्क होता है इस टाइप से, ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, समझने समझ में आना चाहिए। अब देखो क्या होता था, यहाँ पे हमारा क्या होता था, स्टैंडर्ड सोल्यूशन होता था, स्टैंडर्ड सोल्यूशन, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पे स्टैंडर्ड सोल्यूशन में यहाँ पर क्या है, H plus ions है, और ये जो सोल्यूशन है जिसको अननोन है, कैसा है ये, अननोन है। तो यहां पर अगर ये एसिड है ऊपर स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, तो ये जनरल होगा क्या, ये बेसिक होगा, यानी कि यहां पर क्या मौजूद होंगे, OH माइनस आयंस मौजूद होंगे। अब देखो होता क्या है, थोड़ा सा कहानी समझते हैं हम लोग। मान लो हमने यहां पर कोई इंडिकेटर डाल दिया, क्या डाल दिया, ये इंडिकेटर डाला, ठीक है। अब होता क्या है, कहानी इसकी यही है, समझना जरा बात को, मैं पहले बता चुका हूं, फिर रिवाइज करवा रहा हूं, ठीक है, इसको ऑलरेडी बता चुका हूं मैं। तो होता क्या है, ऊपर से जब ये H plus आकर के गिरते हैं यहाँ पर, इस सोल्यूशन में कौन गिरेंगे, H plus. तो यहाँ पर जो OH माइनस आयन है, ये H plus किससे रिएक्ट कर जाते हैं, OH माइनस आयन से, और क्या दे देते हैं, H2। अच्छा, ऊपर से जो H plus आ रहे हैं, ऊपर से जो H plus आ रहे हैं, वो यहाँ सोल्यूशन से क्या ले रहे हैं, OH माइनस आयन ले रहे हैं। क्या ले रहे हैं, OH माइनस आयंस ले रहे हैं। तो यहां पर सॉल्यूशन में धीरे धीरे होगा क्या, ऊपर से H plus आता जा रहा है, जब सारे सारे के सारे OH माइनस आयंस क्या होंगे, कंज्यूम हो जाएंगे। यहां पर जितना भी OH माइनस आयंस होगा कंज्यूम हो जाएगा। तो ये वाला जो सोल्यूशन था मेरा अननोन वाला, इनिशियली कैसा था, ये बेसिक था। जैसे ही OH माइनस आयन खत्म हो गए, ऊपर से जैसे ही H plus गिरेगा, जैसे ही H plus गिरेगा, ये सोल्यूशन जो था मेरा बेसिक से कैसा हो जाएगा, एसिडिक, है ना। धीरे धीरे सारे OH खत्म हुए, ये सोल्यूशन पहले स्टेप में सारे जैसे खत्म हो जाएंगे, तो सबसे पहले क्या बन जाएगा, ये न्यूट्रल बन जाएगा। न्यूट्रल के बाद जैसे ही H plus गिरना स्टार्ट होंगे और एक्स्ट्रा जरा से भी एक्स्ट्रा गिरेगा, ये सोल्यूशन मेरा क्या हो जाएगा, एसिडिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एसिडिक। इसका मीडियम चेंज होते ही, इसका मीडियम चेंज होते ही मेरा जो इंडिकेटर होता है वो क्या करता है, कलर शो कर देता है। एक जैसे ही इसकी रेंज बदलती है, ठीक है, जैसे ही इसकी पीएच की वैल्यू बदल जाएगी, बेसिक से एसिडिक होगा, मेरा इंडिकेटर क्या कर देता है, कलर बदल देता है। अब बात को समझना, मीडियम की एसिडिटी और बेसिसिटी चेंज होते वक्त जो ये कलर बदल रहा है, ये क्यों बदल रहा है, कैसे बदल रहा है, ठीक है, इसके बारे में ostwald ने बातें करी। समझते हैं बात को। जैसे कि हमारे पास सपोज एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, किसका, ये बात समझ में आ गई। हो क्या रहा है, जो मेरे पास अननोन सॉल्यूशन था इसका क्या चेंज हो रहा है, अननोन का पीएच चेंज हो रहा है, अननोन का पीएच चेंज हो रहा है। बहुत आराम से समझना इस बात को, ठीक है, इतना समझ लो कि फिर कुछ पढ़ने की जरूरत ही ना पड़े, बस दिमाग से जाके लिख के आ जाओ। अब पीएच चेंज होने से होता क्या है, अब इसको थोड़ा सा हम नेक्स्ट पेज से समझते हैं। अब देखो, जैसे कि मैं बात करूं, अच्छा, यहां पे कोई जरूरी नहीं है ऊपर H plus है, या यहां पर क्या था OH माइनस आयन, ऐसा भी हो सकता है यहां पर OH माइनस आयंस हो और यहां पर H plus ions हो, ठीक है। तो थोड़ा सा एग्जाम्पल को हम लोग अपना बदलते हैं और देखते हैं। जैसे कि एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लें फिनोफ्थलीन का, जो HPH से हम लोग इसको क्या करते हैं, डिनोट करते हैं। क्या है ये, फिनोल्थलीन। क्या है ये, फिनोफ्थलीन। होता क्या है, जब तक मीडियम मेरा एसिडिक है, ठीक है, जब तक मीडियम मेरा, अब देखो होता क्या है, जैसे ही मीडियम क्या होगा, बेसिक होगा, ये OH माइनस आयंस इसके H plus ions को ऐसे तोड़ देंगे और ये यहां पर क्या बन जाएगा, H2O लेकर के अलग हो गया, प्लस ये pH minus ions अलग हो जाएंगे। बात समझ में आ रही है? ये जो pH minus ions है, ध्यान रखना, ये जब इस तरह कंबाइंड फॉर्म में है, इसको हम लोग कहते हैं, इसको हम लोग क्या नाम देंगे, इसको हम लोग नाम देंगे अनआयनाइज्ड, अनआयनाइज्ड मतलब जिसका आयनीकरण नहीं हुआ है। ये हो गया है आयनाइज्ड, ये क्या हो गया है, आयनाइज्ड। अनआयनाइज्ड फॉर्म में इसका कलर कुछ और होता है, मान लो कलर ए है। आयनाइज्ड फॉर्म में इसका कलर कुछ और होता है, मान लो कलर बी है, ठीक है। तो इस तरीके से, अच्छा वापस से अगर मान लो ये आयनाइज्ड फॉर्म में है तो इसको अगर वापस से क्या मिल जाए, अगर मीडियम कैसा हो जाए, एसिडिक हो जाए, तो ये यहां से H plus ion लेकर के वापस से HPH में आ जाएगा। यानी कि अगर मैं, अब बात को समझना जरा, एसिडिक मीडियम में ये HPH के फॉर्म में रहेगा, बेसिक मीडियम में ये ब्रेक कर जाता है, ठीक है। एक बात ये हो गई। और ये जो बात इस टाइप से बातें कर रहा है, ये बातें कौन कर रहे हैं, हमारे ostwald साहब कर रहे हैं। कौन कर रहे हैं, ostwald हमारे कुछ आयनाइज्ड अनआयनाइज्ड, ओके, और पीएच चेंज होने की बातें कर रहे हैं और उसके हिसाब से चीजों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। नो डाउट बिल्कुल सही बात है। अब बात को समझना कि फिर quinonoid क्या चीज है। quinonoid बच्चों कुछ नहीं है। अगर यहां पर हम लोग अभी हम लोग क्या ऊपरी ऊपर बात कर रहे हैं, केमिकल, कहीं ना कहीं केमिकल रिएक्शन हो रही है। इस फिनॉल फिथालीन का कुछ केमिकल स्ट्रक्चर होगा, केमिकल स्ट्रक्चर। तो जो, अ, वो था quinonoid theory में कोई बड़ी बात नहीं बोली गई, quinonoid theory में इसका स्ट्रक्चर ले लिया गया है। HPH के अंदर मेरे पास क्या होता है, एक बेंजीन रिंग पाई जाती है। क्या पाई जाती है, बेंजीन रिंग। अब देखेंगे डिटेल में देखेंगे, इसके अंदर जो बेंजीन रिंग होती है, ठीक है, ये बेंजीन रिंग किस में बदल जाती है, ये बेंजीन रिंग मेरे पास एक दूसरे स्ट्रक्चर में बदल जाती है जिसको कि नाम मिला हुआ है क्या, quinonoid. क्या नाम मिला हुआ है, quinonoid. तो ये है बेंजीनॉइड फॉर्म और ये है quinonoid फॉर्म। तो दोनों की थ्योरी में क्या अंतर है? कुछ अंतर नहीं है। ये थ्योरी सिर्फ आयनाइज्ड अनआयनाइज्ड बोल के बात कर ली गई है और इस थ्योरी को थोड़ा सा क्या कर दिया गया है और डिटेल में चले गए हैं। हमने इसको इसके केमिकल स्ट्रक्चर के आधार पर, किसके आधार पर, केमिकल स्ट्रक्चर के आधार पर क्या करने की कोशिश की गई है, यह है हमारे पास quinonoid theory बताने की कोशिश करी है। That's it, हो गया, टफ थोड़ी ना कुछ भी, ठीक है। एक के अंदर बेंजीन रिंग होती है, मतलब, अ, हमारे जो, अ, इंडिकेटर्स होते हैं उनके अंदर क्या पाई जाती है, बेंजीन रिंग पाई जाती है, वो क्या हो जाती है, बदल जाती है, एक दूसरा रूप ले लेती है जिसकी वजह से उसका कलर बदल जाता है। या हमने केमिकली बात कर ली है, कैसे बात कर ली है, केमिकली, उसके केमिकल स्ट्रक्चर के आधार पर बात कर ली, या हमने सिंपल आयनाइज अनआयनाइज बोल करके बातों को खत्म कर दिया। क्लियर है बातें? उम्मीद करता हूं कॉन्सेप्ट दिमाग में फिट हो गया होगा कि आखिरकार कहानी क्या है, थीम जिसे कहते हैं ना, सार, समरी समझ में आ गई होगी। अच्छा ये बात है, डिटेल कर लेते हैं, देख लेते हैं क्या पॉइंट्स रहेंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्या लिखना रहेगा हमको, आओ देखते हैं। क्लियर है? चले आगे। ओके, हम्म, ठीक है। ostwald theory पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग, ध्यान देना अब यहाँ पर समझाता चलूंगा मैं, और जो वर्ड समझ में नहीं आएगा उसका मीनिंग भी समझाता चलूंगा, लिखते चलना साथ साथ में। अकॉर्डिंग टू this theory, इस थ्योरी के आधार पर ये क्या कहना चाहता है, ये थ्योरी क्या कहना चाहती है, acid base indicators are weak acids और बेस। ये क्या होते हैं, वीक एसिड्स और बेस। देखो ये बात तुम लोगों को पता है कि नहीं पता, मुझे नहीं पता, बट जो वीक एसिड और बेस होंगे ना, वही ये सिंबल देख रहे हो, ये साइन, ये वाला, ये वाला है ना, ये वाला, ये साइन किसका होता है, इक्विलिब्रियम का। किसका होता है, इक्विलिब्रियम का। इक्विलिब्रियम वही लोग मेंटेन करते हैं जो वीक होते हैं। स्ट्रांग होगा वो पूरा पूरा आयनाइज हो जाएगा, स्ट्रांग है ना, स्ट्रॉन्ग एसिड या बेस होंगे उनका आयनीकरण 100% हो जाएगा, इनका आयनीकरण 100% नहीं होता है, तो ये इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश कर लेते हैं। क्लियर है बातें? ओके, तो, अ, they are weak acid और बेस, क्लियर हो गया हमें। They show different colour in ionised and unionised state. अगर उनका आयनीकरण हो गया है, उनका आयनीकरण हो गया है या आयनीकरण नहीं हुआ है, बिना आयनीकरण के, इन दोनों स्टेट में, इन दोनों अवस्था में ये दोनों अलग-अलग कलर शो करते हैं। ठीक है, जैसे कि हमने यहाँ पर एक इंडिकेटर ले लिया जिसके अंदर H plus ion मौजूद है और ये इंडिकेटर के लिए हमने I N symbol का इस्तेमाल कर लिया है। एक्वस मतलब पानी, पानी में डाल दिया इसको हमने। ठीक है, अब ये इक्विलिब्रियम बना रहा है अपने आयनाइज फॉर्म में, हम यहाँ पे कह सकते हैं साथ में चाहो तो H plus निकाल लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये अनआयनाइज्ड, जब इसका आयनीकरण नहीं हुआ है तो ये कलर ए दे रहा है समझाने के लिए, और जब ये आयनीकरण हो गया है यानी कि आयनाइज हो गया है तो क्या दे रहा है, कलर बी दे रहा है। बात समझ में आ रही है? वही सारी बातें जो मैंने समझाई हैं, अगर वो चीज समझ चुके हो तो इन बातों को सिर्फ दिमाग में रख लो, रटने की जरूरत नहीं है। Colour of the indicator depend on the nature of solution. अब वो कह रहा है जो इंडिकेटर का कलर है वो डिपेंड करेगा नेचर ऑफ सॉल्यूशन। सॉल्यूशन का नेचर कैसा है, सॉल्यूशन है ना, सॉल्यूशन नीचे का जो फ्लास्क रहता है हमारे पास, इसके अंदर हमने क्या भरा हुआ है, ये सॉल्यूशन है मेरे पास। अब इसका नेचर क्या है, इसका नेचर कैसा है, इसके ऊपर डिपेंड करेगा। If the solution is acidic means it has excess, बहुत ज्यादा H plus ions मौजूद होंगे इसके पास। अगर ये सॉल्यूशन कैसा है, एसिडिक, मैंने बताया था ना अभी पीछे H plus है, तो देखो अगर एसिडिक है तो ये HPH के फॉर्म में रहेगा, बेसिक है तो इस फॉर्म में आ जाएगा। तो जब शुरुआत में ही हम लोग क्या डालते हैं, <clears throat> जब शुरुआत में हमने इंडिकेटर को डाला, शुरुआत में ही अगर ये कैसा है, एसिडिक है, तो ये इस फॉर्म में रहेगा, अगर बेसिक है तो शुरुआत से ही इस कलर में रहेगा। बात समझ में आ रही है? और जैसे जैसे कहानी याद आ रही होगी तुमको, ठीक है, जैसे जैसे हम इसको डालेंगे अल्टीमेटली ये एसिडिक से शुरुआत में पहले कैसा था, ये बेसिक, शुरुआत में कैसा था, बेसिक था शुरुआत में, ठीक है ना, शुरुआत में कैसा था, बेसिक था। H plus आते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं, अल्टीमेटली कैसा हो जाएगा ये, बाद में किसमें बदल जाएगा, ये एसिडिक हो जाएगा, ठीक है ना, न्यूट्रल होगा फिर एसिडिक हो जाएगा, H plus extra हो जाएंगे। जैसे ही H plus extra होंगे एसिडिक होगा, इसका क्या हो जाएगा, कलर चेंज हो जाएगा। कहानी समझ में आ गई? चलते हैं आगे अब। Then the equilibrium will shift toward the left. कह रहा है साफ साफ अगर सोल्यूशन एसिडिक है, ठीक है, ये आयनाइज हुआ, मान लो हमने सोल्यूशन इसको इसके अंदर डाला, ये आयनाइज हो गया, और ये सोल्यूशन मेरा कैसा है, एसिडिक है, ये सोल्यूशन कैसा है, एग्जांपल बोल रहा है एसिडिक है, तो मेरा एसिडिक होने की वजह से H plus क्या होंगे, बहुत ज्यादा है, H plus ज्यादा होने की वजह से ये इक्विलिब्रियम मेरा इस तरफ भागना शुरू कर देगा, है ना। आ, कौन सा ये वो है, ली चैटलियर प्रिंसिपल, याद हो तो अच्छी बात है, अदरवाइज कोई बात नहीं। वो कहता है जिस तरफ जो चीज ज्यादा होगा, ये ज्यादा है तो ये इधर भागेगा, ये ज्यादा है तो ये इधर भागता है, ठीक है।
एसिडिक मीडियम में H plus मेरे पास बहुत ज्यादा है तो ये सोल्यूशन मेरा इस तरफ भागना शुरू करेगा, तो जिसकी वजह से जो अनआयनाइज्ड अवस्था है इसका अमाउंट बढ़ जाएगा और ये कलर शुरुआत में ए देगा। बात समझ में आ गई? ठीक है, शिफ्ट करेगा towards left, that is more unionised form, ज्यादा से ज्यादा ionised form is present than ionised form, ionised form से ज्यादा अनआयनाइज्ड फॉर्म मौजूद होगी, therefore indicator will show colour A. Simple कहानी है। इसका उल्टा देख लेते हैं। If the solution is basic means it has excess of OH minus ions, अगर वो बेसिक है तो उसके पास OH माइनस आयंस एक्सेस में होंगे, then equilibrium OH minus ions excess में है तो जब OH माइनस आयंस एक्सेस में होंगे तो यहां से वो इसके H plus ion तोड़ तोड़ के खाना शुरू करेगा। H plus ion खाएगा तो ये इंडिकेट यहां कहां शिफ्ट कर जाएगा, यहां शिफ्ट कर जाएगा। बात समझ में आ रही है? इसको मैं अलग से समझा दूं। इसके लिए देखो यहां पर क्या रहेगा मेरे पास, यहां पर क्या, अगर OH माइनस आयंस बहुत ज्यादा है तो ये H, I और N ये यहां से ब्रेक करेगा, प्लस और माइनस, और ये जो है माइनस, ये प्लस यहां पर आकर के क्या बनाएगा, H2O और I N minus, यानी कि OH माइनस इधर आयन ज्यादा है तो ये इधर भागेगा, राइट साइड में भागना स्टार्ट करेगा, तो ज्यादा से ज्यादा I N negative form मिलेगी, यानी कि कलर बी मिलेगा मेरे को। क्लियर होगी बातें? क्लियर है? तो वही सारी बातें लिखी है, more ionised form is present than the unionised form, therefore indicator will show colour B. Clear है? बहुत सिंपल एग्जांपल ले लें इसका। फिनोफ्थलीन <coughs> HPH से हम लोग इसको इंडिकेट करते हैं। किससे इंडिकेट करते हैं? HPH से। It is a weak acid, ये क्या है? एक वीक एसिड है, एंड रिप्रेजेंट एज HPH। कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है इसे? HPH की तरह। It ionizes in water as follows, पानी के अंदर कुछ ही ऐसे टूट जाता है, HPH, H plus अलग होगा, I N minus अलग हो जाएगा। ये जो HPH form है इसकी, ध्यान रखना, ये जो HPH form है, this HPH form, this is colourless. कैसी है ये? कलरलेस, यानी कि ये कलर जो A यहाँ पे लिखता था मैं, क्या लिखता था? कलर A। ये कलर A इस बार कैसा है? कलरलेस। और ये हमारे पास क्या है? कलर B, ये कैसा है? पिंक है। In the presence of acid, अब देखो वही कहानी, एसिड की मौजूदगी में और एसिडिक मीडियम में क्या ज्यादा होगा? H plus ज्यादा होगा, तो H plus इससे कंबाइन करके ये सोल्यूशन मेरा इधर भागना स्टार्ट करेगा, तो ये कैसा रहेगा? कलरलेस रहेगा। The unionization, the, the ionization of phenolphthalein decreases, इसका जो आयनाइजेशन है वो डिक्रीज कर जाएगा due to common ion effect. Common ion effect actually इसका एक कारण दिया गया है, कॉमन आयन इफेक्ट। अगर इसको मैं समझा दूं थोड़ा सा, कॉमन आयन इफेक्ट क्या है, जैसे कि मान लो ये HPH है, ठीक है, और यहाँ पर क्या था मेरे पास, H plus plus I N minus. अब मान लो मैंने मीडियम एसिडिक है मेरे पास, मान लो मैंने कुछ एक एसिड ले रखा है, एच ए कोई एसिड है, ये ब्रेक करेगा H plus plus A minus. तो देखो H plus यहाँ से भी निकल के आ रहे हैं और H plus यहाँ पे भी, देखो कहीं ना कहीं राइट हैंड साइड पर H plus की क्वांटिटी बढ़ रही है, कहीं ना कहीं राइट हैंड साइड पर H plus की क्वांटिटी बढ़ रही है। H plus बढ़ेगा तो ये किधर भागेगा, HPH की तरफ भागना शुरू कर देगा। यही कहते हैं कॉमन आयन, दो आयन एक जैसे हो जाते हैं तो कॉमन आयन इफेक्ट। और we can say equilibrium, हम लोग कह सकते हैं equilibrium shift toward the left and the concentration of the anion, यानी कि I N minus anion is too low, बहुत कम हो जाता होता है, बट इतना कम होता है कि पिंक कलर हम लोग देख ही नहीं पाते। I N minus इतना कम हो जाता है कि पिंक कलर हम लोग देख ही नहीं पा रहे हैं। नेक्स्ट के पॉइंट क्या बोल रहा है, in the presence of alkaline या basic condition the H plus ion release by the H P S. अगर कंडीशन बेसिक है, ठीक है ना, तो वही वाली कहानी आ जाएगी, एच पी एच, और बेसिक है तो यहां पर क्या मौजूद होंगे, O H minus ions. O H minus ion यहां से क्या खींचेगा, इसके H plus ion खींच करके उधर ले जाएगा और ये क्या बन जाएगा, H two O plus P H minus. Clear है बातें? तो फिर क्या होगा, ओ एच माइनस होने की वजह से ये इसे रिएक्ट करेगा, एच टू बनाएगा और पी एच माइनस, यहां पर इस पी एच का कंसंट्रेशन बढ़ेगा तो मेरे को सोल्यूशन क्या देगा, सोल्यूशन मेरे को पिंक कलर दिखाना स्टार्ट कर देगा। बात क्लियर होगी। And the concentration of the anion become sufficient, I N minus sufficient हो जाते हैं, इतना बढ़ जाते हैं for the pink colour to be observed, कि पिंक कलर हमको दिखाई दे सके। इसको अपनी भाषा में भी लिख सकते हो, बात समझ में आ गई होगी। एसिडिक बेसिक, थोड़ा सा जिनको समझ में नहीं आ रहा हो थोड़ा सा, अ, रुक करके वीडियो पॉज करें, सोचें। एसिडिक बेसिक, देखो H plus मिल रहा है तो इससे मिलके एसिडिक होगा, H plus इससे मिल जाएगा वापस आ जाएगा, OH होगा तो H plus से खींच लेगा, ये इधर आ जाएगा। एसिडिक बेसिक थोड़ा सा दिमाग में सेट कर लो, सब क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला एग्जाम्पल है हमारे पास मिथाइल ऑरेंज का। किसका है? मिथाइल ऑरेंज का। It is weak base. ये क्या होता है? वीक बेस है। कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? MEOH से रिप्रेजेंट करते हैं। पानी में कैसे आयनाइज करेगा? MEOH ये येलो होता है और Me plus ionise होने के बाद ये क्या हो जाता है? रेड हो जाता है। यहां से ये ब्रेक कर जाता है, Me अलग OH माइनस अलग। अब सेम कहानी, ठीक है। In the presence of base, अगर बेस बहुत ज्यादा है तो ये इससे कंबाइन करके इधर आ जाएगा। Basic medium ionization of methyl orange decrease, ionization क्या कर जाएगा? डिक्रीज कर जाएगा। सेम कहानी, अगर बेस बहुत ज्यादा है Me plus plus O H और OH आयंस और भी ज्यादा है तो अगेन यहाँ क्या लगेगा? कॉमन आयन इफेक्ट, और ये मेरा MeOH है ना, यहां से इसे जुड़ करके ये बैक आने लगेगा, ठीक है। अगेन यहाँ कॉमन आयन इफेक्ट लग जाएगा और ये पीछे आना स्टार्ट हो जाएगा। और we can say equilibrium shift towards the left. Equilibrium कहां शिफ्ट करेगा, लेफ्ट की तरफ शिफ्ट करेगा। The concentration of the Me plus ion या कैटायन, इस बार कैटायन है, ध्यान रखना, प्लस की वजह से क्या बोला गया है, cation, is too low for red colour to be observed. इतना कम हो जाता है कि रेड कलर को हम लोग ऑब्जर्व नहीं कर पा रहे हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, in the presence of acidic medium, अगर मीडियम एसिडिक है तो देखो क्या हो जाएगा, एसिडिक का मतलब H plus बहुत ज्यादा होंगे और MEOH, अब जो H plus है यहाँ से ब्रेक करवाएगा इसको, ये माइनस खींचेगा इधर पे और यहाँ पर क्या आ जाएगा, Me plus plus H two O. अब Me plus मेरे पास बहुत ज़्यादा मात्रा में आ जाएगा तो मेरे को क्या दिखाई देने लगेगा, वो रेड कलर के फॉर्म में दिखने लगेगा, ठीक है। In the presence of acidic medium OH ions released by MEOH, MEOH से OH माइनस आयन रिलीज हो जाते हैं, ठीक है। Is consumed by H plus, यहां से जो OH जा रहे हैं कौन कंज्यूम कर रहा है, H plus consume कर रहा है। देयरफॉर इसीलिए equilibrium shift to right, equilibrium मेरा कहां शिफ्ट कर रहा है, राइट साइड में। And the concentration of the cation become sufficient, या यहां लिख सकते हो अगर ये लाइन, लाइन तुम लोगों को दिक्कत देती है, the concentration of cation increases and the red colour is visible, ऐसे लिख दो, ठीक है ना। Become sufficient for red colour to be observe, की उसको ऑब्जर्व किया जा सके। बात समझ में आ रही है? यहाँ पे कैटायन एनायन की फॉर्म चल रही है और एसिड बेस का चेंजिंग की बात चल रही है, यानी कि पीएच के हिसाब से कलर को, इंडिकेटर के कलर को एक्सप्लेन करने की कोशिश की जा रही है, जो कि ostwald कर रहे हैं। क्लियर है बातें? अच्छा, वो तो हो गया उसकी। एक टर्म और आया था इसी बीच में, इंडिकेटर रेंज। क्या होता है इंडिकेटर रेंज? तो कोई इंडिकेटर रेंज क्या होता है? एसिड बेस पीएच इंडिकेटर, जो एसिड बेस के पीएच इंडिकेटर होते हैं, are the solution that have characteristic colour. ठीक है, ये बातें अभी हम पता चल गई हैं। जो इंडिकेटर्स हैं उनका कुछ खास कलर होते हैं एट सर्टन पीएच, खास पीएच पे हमने देखा था ना, एसिडिक पे इधर है और बेसिक पे उधर है, ठीक है। They are used to visually signal the acidity और alkalinity of the aqueous solution. यानी कि ऑब्वियसली बात है, अब अगर मेरे को इसका कलर रेड, रेड दिखाई दे रहा है, इसका मतलब क्या हो गया है, ये यहाँ पे सोल्यूशन मेरा कैसा है, एसिडिक है। अगर इसका कलर मेरे को येलो दिखाई दे रहा है, मतलब ये मेरा सोल्यूशन कैसा है, बेसिक है। यानी कि कहीं ना कहीं मैं सोल्यूशन एसिडिक है या बेसिक है उसका भी पता लगा लेता हूं। They are used visually, visually मतलब देख सकते हैं हम लोग, विजुअली सिग्नल देता है ये कि एसिड हो गया है या अल्कलीन हो गया है एक्वस सोल्यूशन हमारा। PH indicator generally change colour. अब देखो जो ये रेंज की बात कर रहा है, उसके बाद change colour over a range of 2 pH unit.
होता क्या एक्चुअली, मान लो इसको कलर को चेंज करना है, ठीक है, सपोज, अ, कलर चेंज होगा, जैसे पीएच 5 हुआ, 5 से 6 और 7, ये दो यूनिट बढ़ते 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 तब कहीं जाकर के पीएच का उसका इंडिकेटर का कलर जो होता है हो पाता है वो चेंज हो पाता है। तो जो कलर का चेंज आता है वो 2 पीएच यूनिट के चेंज होने पर होता है। They work only in colourless solution. अगर सोल्यूशन मेरा कलरलेस है तो ही ये काम करेंगे भाई, अगर ऑलरेडी उसमें कलर है तो दिखाई क्या देगा। In which a colour change can be observed and can only given a approximate pH value. लगभग वैल्यू देता है पीएच की, ठीक है ना। तो ये जो अपने पीएच को कलर को देते हैं ये, अ, रेंज होती है, एक खास रेंज के दौरान ही अपना कलर, अ, जो होता है उसको क्या कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं। तो इसी को कहा जाता है इंडिकेटर की रेंज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इंडिकेटर रेंज कहा जाता है। क्लियर है, ठीक है ना, ओके। अब आ जाते हैं quinonoid theory पर। किस पर आ जाते हैं? quinonoid theory पर। ये विजिबल है तुम लोगों को क्यूनॉइड स्ट्रक्चर, देख लो एक मिनट जरा। ओके, विजिबल है ये क्यूनॉइड स्ट्रक्चर। तो देखते हैं हम लोग क्या है ये क्यूनॉइड स्ट्रक्चर। इसको मैं थोड़ा सा और बड़ा करके बना दूंगा, समझा भी दूंगा। तो quinonoid theory यानी कि अब जो है इस थ्योरी में क्या हुआ कि हम लोग, अ, कलर और एसिड बेस से निकल के हम आ गए केमिकल स्ट्रक्चर पे। किस पे आ गए? केमिकल स्ट्रक्चर पे। The acid base indicators are aromatic compound. साफ साफ कह रहा है कि acid-base इंडिकेटर कैसे हैं? एरोमेटिक कंपाउंड्स हैं, which can exist in two tautomeric form. Tautomer समझते हो? नहीं पता है तो ये टाइप्स ऑफ आइसोमर्स हैं, ठीक है ना, इतना दिमाग में रख लो, टाइप्स ऑफ आइसोमर्स हैं। बेंजीनॉइड एंड क्यूनॉइड, ठीक है ना, ये क्या करते हैं, दो रूप में रहते हैं। जैसे आइसोमर्स होते हैं ना, दो रूप में एग्जिस्ट करते हैं, वैसे ये टाइटोमेरिक फॉर्म्स हैं, दो रूप में एग्जिस्ट करते हैं, एक है बेंजीनॉइड और एक है quinonoid, ठीक है। Benzenoid form has benzene nucleus, benzenoid form के पास बेंजीन न्यूक्लियस होता है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं बेंजीन को खोल के दिखा रखा है। यहाँ पर जो बेंजीन का स्ट्रक्चर है इसको मैं क्लियर बना दूं, ये बना हुआ है, ठीक है ना, इसको ओपन किया हुआ, हर पॉइंट पर जहां सी है वहां दिखा रखे हैं, ठीक है, और कुछ नहीं है। ये बेंजीन स्ट्रक्चर हो गया, ये इसके साथ इक्विलिब्रियम में रहेगा। कैसे, जो मैंने पीछे बना के दिखाया था वही चीज है, ठीक है। जहां जहां जॉइंट्स होते हैं वहां वहां सी होते हैं, बस वहां पे इन्होंने क्या किया, सी बना के लगा के दिखा दिया है। तो benzene form has benzene nucleus in its structure while quinonoid form has a quinone nucleus in its structure. उसके स्ट्रक्चर में क्विनोन न्यूक्लियस पाया जाता है जो कि इस रूप से होता है। These two forms have different colour, साफ साफ बोल रहा है इस बेंजीनॉइड फॉर्म का कलर अलग होगा, क्विनॉइड फॉर्म का कलर अलग होगा। क्लियर है बातें? आते हैं आगे बढ़ते हैं। तो quinonoid theory में बात समझ में आई, वो साफ साफ कह रहा है इंडिकेटर्स क्या है, एरोमेटिक कंपाउंड्स हैं और ये दो रूप में टाउटोमेरिक फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। समझते हैं आगे।
One form exist in acidic medium, साफ साफ कह रहा है एक फॉर्म एसिडिक मीडियम में रहेगी, यानी कि जैसे हम पीछे समझ रहे थे ostwald theory में एक एसिडिक होता है और एक दूसरे रूप में आ जाएगा बेसिक फॉर्म में। तो एसिडिक मीडियम में जनरली कौन रहेगा, बेंजीनॉइड फॉर्म रहती है। While other exist in basic medium, basic medium में कौन रहता है, क्यून-, अ, क्यूनॉइड फॉर्म रहती है। कौन सी फॉर्म रहती है, quinonoid form. When pH changes, जब पीएच बदलेगा, इंटर कन्वर्जन एक से दूसरे में बदल जाएगा of two tautomeric form. Two tautomeric form का क्या हो जाता है, इंटर कन्वर्जन हो जाता है, which causes change in colour, ठीक है, जिसकी वजह से कलर में चेंज आता है। तो आओ देखो, समझते हैं थोड़ा सा। देखो जरा, ये मेरे पास ये स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, क्या ये रीड कर पा रहे हो? ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा और बड़ा करूं, विजिबल है, ठीक है। देखो यहां लिखा हुआ है बेंजीनॉइड फॉर्म, क्या लिखी हुई है, this is benzenoid form. ये मेरे पास कैसी है, बेंजीनॉइड फॉर्म है। ये क्या है, बेंजीनॉइड फॉर्म है, कलरलेस है। फिनोफ्थेलिन की बात हो रही है, कलरलेस है, यानी कि मैं कह सकता हूं ये जो बेंजीनॉइड फॉर्म है एक्चुअली ये एच पी एच वाली फॉर्म है। कौन सी फॉर्म है, एच पी एच वाली। एग्जिस्ट प्रीडोमिनेटली इन एसिडिक, किसमें एग्जिस्ट कर रही है, एसिडिक मीडियम। देखो यहाँ पे हम साफ साफ देख सकते हैं हुआ क्या है, पहले समझ लेते हैं हम लोग बात को। आ, आगे आए, आगे आए। देखो यहाँ पे जो ये वाला ओ एच था, ये वाला जो ओ एच था, ठीक है ना, यहाँ से ये वाला ओ एच था, इसका ये ब्रेक कर गया है। आगे जैसे मीडियम बेसिक होगा, ये यहाँ पे क्या डाला हमने, बेस है ना, ये बेस है ओ एच माइनस, इस ओ एच माइनस ने यहाँ से इस एच प्लस को खींच लेता है ये, और वाटर बाहर निकाल देगा। तो यहाँ से शिफ्टिंग दिखा रखी है, जैसे ही खींचेगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा। ये नेगेटिव यहाँ पे बॉन्ड बनाएगा और ये यहाँ चला जाता है, तो ये आ गया मेरे पास, this is quinonoid form, यानी कि ये एच पी एच फॉर्म हो गई। ये इसके साथ किस रूप में आ गया, पी एच माइनस, ठीक है ना। ये देखो यहाँ पे माइनस का ये दिख रहा है तुमको, क्लियर है। तो ये इसका तुम डायग्राम याद रख, थोड़ा सा याद, ये बीच का भले ना याद रखो, तो ये इनिशियल और ये फाइनल, ये पक्के से याद रखना। तो ये तुमको बात समझ में आ रही होगी। यहाँ पे हमने केमिकल स्ट्रक्चर में क्या चेंजेस हुए उसके हिसाब से चीजों को डिस्कशन कर दिया है। This is quinonoid form, ठीक है ना, कहाँ एग्जिस्ट करेगा ये, बेसिक मीडियम में एग्जिस्ट करेगा। बेंजीनॉइड फॉर्म में बेंजीन न्यूक्लियस, quinonoid फॉर्म में क्विनोन न्यूक्लियस। क्लियर है बातें, क्लियर है। दूसरा एग्जांपल देख लेते हैं, मिथाइल ऑरेंज। मिथाइल ऑरेंज में देखो क्या रहेगा, ठीक है, जब मीडियम एसिडिक है तो मेरे पास, हम्म, जब एसिडिक है तो इस एन के पास क्या मौजूद है, यहां पर एच मौजूद है। यहां पे हमने बेस दिया इसको, तो बेस देने की वजह से ये यहां पर आया और यहां से एच गायब हुआ और यहां पर क्या आ गया, ये डबल बॉन्ड एग्जिस्ट करने लगा, ठीक है। तो दिख रहा है हमको यहां पर this is quinonoid structure, ये देखो यहां पर ये क्विनॉइड रिंग बनी हुई है, this is quinonoid और this is benzenoid structure, ठीक है ना, क्लियर है। एसिडिक सॉल्यूशन, quinonoid फॉर्म, अच्छा यहां पर क्या है, ये quinonoid फॉर्म किसमें एग्जिस्ट कर रही है, एसिडिक उसमें एग्जिस्ट कर रही है, और ये वाली फॉर्म किसमें एग्जिस्ट कर रही है, बेसिक में एग्जिस्ट कर रही है। क्लियर है बातें, ये बात समझ में आ रही है? ओके, चलें आगे। ओके, तो ये मेरे पास हो गया इंडिकेटर्स की सारी बातें हो जाती हैं यहां पर मेरे पास। तो इंडिकेटर्स को मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, इंडिकेटर्स कुछ और नहीं है। अगर titration की प्रोसेस दिमाग में है तो इंडिकेटर्स में एंड लास्ट में जाकर किस तरीके से एक्स्ट्रा H plus या OH माइनस रिएक्ट करके एक इंडिकेटर जो होता है उसका रूप बदल जाता है और वो कलर दे देता है। तो पूरी कहानी समझ में आ गई होगी इंडिकेटर्स की, ठीक है। अगर समझ में दिक्कत है तो titration को दिमाग में अच्छे से डालो। titration जो वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस जो सबसे पहला चैप्टर वो था, लेक्चर था इस चैप्टर में, उसको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करो अगर नहीं समझ में आ रहा है तो, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आएंगे न्यूट्रलाइजेशन कर्व, ये भी कुछ खास नहीं है, ठीक है। अगर ये चैप्टर, ये वाला टॉपिक अच्छे से पढ़ लिया है तो ये भी बहुत ईजिली समझ में आ जाएंगे। न्यूट्रलाइजेशन कर्व देखो, acid-base titration या titration, titration का बेसिक प्रोसेस क्या है अगर वो दिमाग में नहीं रहेगी तो कोई कॉन्सेप्ट, क्योंकि कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, क्योंकि सारे कॉन्सेप्ट स्टेप बाय स्टेप कहां पर हम लोग न्यूट्रलाइजेशन हो रहा है, ठीक है, वो गिर रहे हैं ड्रॉप बाय ड्रॉप, वहां से कलर चेंज हो रहा है, तो हमें पता होना चाहिए कि वहां कलर चेंज कहाँ किस पॉइंट पे आके कैसे हो रहा है। न्यूट्रलाइजेशन कर्व फिर वहीं पे हम लोग देखेंगे, अभी वही बात करेंगे इसमें भी, ठीक है ना, कि ये यहाँ पर था, यहाँ पे सोल्यूशन मेरा क्या था, पहले एसिडिक था, अभी हमने बात की थी, फिर फिर क्या हो गया था, फिर न्यूट्रल हो गया था और फिर बाद में बेसिक हो गया था, ठीक है ना, ऊपर ड्रॉप गिरा था, वही सारी बातें होने वाली हैं। तो बेसिक जो सबसे पहला लेक्चर था इसका, इस चैप्टर का titration वाला, उसको बेसिक अच्छे से दिमाग में रख लेना, क्लियर है ना। तो ये सारे पॉइंट्स खटाखट खटाखट क्या हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर न्यूट्रलाइजेशन कर्व के साथ। क्लियर? पढ़ोगे इसको अच्छे से समझना, और कोई डाउट्स वगैरह है तो कमेंट्स कर सकते हो, मैं उस डाउट्स को नेक्स्ट लेक्चर में लेने की कोशिश करूंगा। Okay, all the best.